Hello friends, welcome to step up IAS Express के न्यूज़पेपर डिस्कशन में बहुत बहुत स्वागत है। आज 27 अप्रैल है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल को देखेंगे। इसमें आज आपको बता दें एक्सप्लेन्ड पेज के साथ जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उसको भी डिस्कस करेंगे। बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं आज, अंत तक बने रहिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जानने के लिए, और प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए, तो बने रहिएगा। ये जानकारी coaching के बारे में है। यहाँ पर Personal Guidance का प्रोग्राम है एज you know, जिसमें आप अभी अप्रोच कर सकते हैं। ये प्रोग्राम ऑनलाइन भी आपको दिया जा रहा है। इसका कॉन्टैक्ट नंबर है eight seven five zero zero six nine four one nine. इस पर आप डिटेल्स ले सकते हैं पूरे प्रोग्राम के बारे में। आइए शुरू करते हैं। आज का पहला आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो एक्सप्लेन पेज पर है और कोविड नाइन्टीन के बारे में एक रिसर्च में क्या कुछ नया पता चला है उसके बारे में हम बात करेंगे। दो कौन से ऐसे सेल हैं जो इस कोविड नाइन्टीन को जगह देते हैं, एक्सप्लोर करते हैं, और उसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये फर्स्ट ऐसी फाइंडिंग्स आई हैं। तो इसके बारे में कुछ बेसिक जान लीजिए जहाँ से इसकी शुरुआत हुई है। ये कुछ इस तरीके से है कि रिसर्च हो रहा था और उस रिसर्च में पता चला है कि एक ऐसे सेल पाए जाते हैं नाक में, नोज़ में, और वो दो तरीके का एक स्पेसिफिक टाइप का सेल है जो इस कोविड नाइन्टीन को या कोरोना वायरस को और ज़्यादा जगह दे करके उसको और एक्सप्लोर करता है। इसके बारे में क्या रिसर्च में पता चला है उसकी हम बात करने वाले हैं। So was the mechanism of infection not already known? क्या पहले इसके बारे में पता नहीं था? देखिए, बहुत सारी चीज़ें पता लगाई जा रही हैं लगातार कुछ समय से, जिसमें कि आपने स्पाइक प्रोटीन का नाम सुना है ऑलरेडी। स्पाइक प्रोटीन को याद रखिएगा, ये एक ऐसा प्रोटीन है जिसको कि आप कह सकते हैं ये की टू अनलॉक की तरह काम करता है, यानी कि ये जो प्रोटीन है ये सेल में वायरस की एंट्री देने में मदद करता है, ठीक है। और अगर आपको याद हो तो ये न्यूज़ में आया था कि जो यूएस वगैरह में कोरोना वायरस है वहाँ पर ये डबल स्पाइक पाए जा रहे हैं प्रोटीन के, इस वजह से वहाँ का जो वायरस है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एज़ कंपेयर टू इंडिया। इसका नाम ए सी ई टू भी है। प्रीलिम्स के लिए आप ध्यान रखिए, अगर आपसे पूछा जाए कि ए सी ई टू क्या है तो ये स्पाइक प्रोटीन को ही कहते हैं। और ये किस तरीके से काम करता है, key to unlock a protein. And इसमें जो दूसरा प्रोटीन है वो कैसे काम करता है, वंस इनसाइड द सेल, जैसे ही वायरस सेल के अंदर जाता है तो अब सेकंड प्रोटीन एक्टिव हो जाता है जिसको कि नाम दिया गया है T M P R S S two. तो ये आपसे सीधा लिखा हुआ होगा कि ये क्या है, तो याद रखना है कि ये प्रोटीन का नाम है। और उसके बाद ये जो प्रोटीन है वो बहुत रैपिडली स्प्लिट करता है, यानी कि वायरस का ट्रांसमिशन करना शुरू करता है, रिप्रोडक्शन शुरू करता है, और इस तरीके से जो वायरस है वो पूरे ह्यूमन बॉडी को कैप्चर कर लेती है। तो आपने देखा कि किस तरीके से रोल प्ले करता है स्पाइक प्रोटीन और T M P R S S two अब देखिए जो नए फाइंडिंग्स पता चली उसमें क्या पता लगा, ये जो प्रोटीन है आखिर ये कौन सी जगह पर जाकर के एक्ट करते हैं और कौन सा ऐसा सेल है बॉडी का जो इन पर सबसे ज़्यादा रिएक्ट होता है। तो वो है आपके नोज़ में दो सेल जिसका नाम है ग्लोबलेट और सिलिएटेड, ठीक है, सिलिएटेड और ग्लोबलेट, ये दो सेल हैं नोज़ में पाए जाते हैं, याद रखिएगा प्रीलिम्स के लिए। और यूके बेस्ड यूनिवर्सिटी है और बेसिकली ये पूरा जॉइंट रिसर्च प्रोग्राम है, हर जगह पर रिसर्च हो रहा है, यूएस, यूके, चाइना, इंडिया। इसमें यूके बेस्ड जो रिसर्च है वहाँ पर पता चला है कि ये ग्लोबलेट और सिलिएटेड सेल काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं। तो ये कैसे पता चला इसके बारे में बताया गया है कि किस तरीके से ये जो ग्लोबलेट सेल है ये म्यूकस प्रोड्यूसिंग सेल होता है बेसिकली और ये सरफेस प्रोवाइड करता है, और दूसरा जो है सिलिएटेड सेल ये हेयर लाइक सेल है, तो ये भी याद रखना है। ग्लोबेट कैसा है, म्यूकस प्रोड्यूसिंग सेल है, और सिलिएटेड सेल एक हेयर लाइक सेल है जो इसके लिए काफ़ी रिएक्ट करता है। और इस पूरी डिस्कशन में ये पता चला, पूरा फाइंडिंग किया गया तो कि बाकी जगह के कंपैरिजन में, यानी बॉडी में जो अदर सेल्स हैं उनके कंपैरिजन में ये जो नोज़ में पाए जाने वाले ये दो सेल हैं ये इस प्रोटीन के लिए बहुत ज़्यादा रिएक्ट करते हैं। मतलब ये जो प्रोटीन है ये सबसे ज़्यादा इन्हीं जगह पर मिलता है, पाया जाता है। इसलिए ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि ये जो नोज़ में पाए जाने वाले सेल हैं ये बहुत ज़्यादा रिएक्ट करते हैं इस दो प्रोटीन पर, ए सी ई टू और T M P R S S two पर। तो किस तरीके से ये जो फाइंडिंग्स है ये हेल्प कर सकता है, does this rule out other entry points. तो कुछ यहाँ से और एंट्री पॉइंट्स का पता लगाया जा रहा है, जैसे कि इसमें अभी जो रिसेंट रिसर्च है, ये बेसिकली जो हम बात कर रहे हैं ये रिसर्च बेस्ड बातें हैं जो बताई जा रही हैं कि ये, ये भी संभावनाएँ हैं। जैसे कि एंट्री प्रोटीन की जब हम बात कर रहे हैं तो दो तरीके का एंट्री प्रोटीन अभी आपने देखा, ए सी ई टू और टी एम पी आर एस। और इसके बाद जो आई है, आप आई में जो कॉर्निया है वो भी वर्क कर सकता है वायरस को ट्रांसमिट करने में। तो अगर आई कांटेक्ट होता है किसी इन्फेक्टेड पर्सन से, ओरल फेशियल ट्रांसमिशन के थ्रू भी ये वायरस ट्रांसमिट हो सकता है। तो ये एक प्रोबेबिलिटी है, ये इस रिसर्च के बेसिस पर ऐसा सोचा जा रहा है कि ये भी हो सकता है। तो जब इतनी सारी बातें आपको पता चल जाती हैं किसी भी वायरस को लेकर के, तो उसको रोक पाना आसान हो जाता है। और सबसे बड़ा जो हेल्प मिलने वाला है इस पूरे नॉलेज से या इस पूरे रिसर्च से, वो यही होगा कि हम इसके स्प्रेड को या ट्रांसमिशन को रोक पाएंगे कोविड नाइन्टीन को। आ, हाँ, लेकिन वैक्सीन तो बेशक बहुत ज़रूरी है, लेकिन जब तक वैक्सीन नहीं रेडी हो पा रहा है और फाइनल उसका ट्रायल नहीं हो पाता है, तब तक के लिए जो रिसर्च है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे to find out the entry points, to, to protect the people, to aware the people, right. अगला आर्टिकल देखते हैं। अगला आर्टिकल एम पी लैड पर बेस्ड है। एम पी लैड स्कीम बहुत अच्छा आर्टिकल है ये। ये किस तरीके से काम करता है, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होगा इसके बारे में, बेसिक्स शायद नहीं पता होगा, तो उसके बारे में भी हम डिटेल में देखते हैं।
एमपी लेड स्कीम जो है वो अभी इस पर काफ़ी सारी न्यूज़ हैं, हर जगह से अलग अलग न्यूज़ आ रही हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको सस्पेंड किया है, फिर वहीं जो स्टेट बेस्ड कुछ प्रोग्राम चलते हैं एम एल एज़ के, जैसे एम पी लेड है वैसे ही ये लोकल एरिया डेवलपमेंट, याद रखिएगा एम पी लेड का फुल फॉर्म क्या है, member of parliament local area development. वैसे ही एम एल ए लेड स्कीम भी होता है, ये स्टेट बेसिस पर चलता है। तो अभी स्टेट में भी कई सारे राज्यों में इस स्कीम को अभी सस्पेंड कर दिया गया है और इसका जो अमाउंट है वो डायरेक्ट कोविड क्राइसिस को टैकल करने में लगाया जा रहा है। तो ये सेम सेंटर में भी हुआ है, तो इस वजह से ये न्यूज़ में आ गया। अब इसके बारे में बेसिक आपको पता होना चाहिए क्या होता है एमपी लेड स्कीम। देखिए एक सेंटर गवर्नमेंट स्कीम है, एमपी लेड तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम ही होगा यहाँ पे, लेकिन आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। जैसे अभी तो आप देख रहे हैं तो आपको आपके दिमाग में है, बट वहाँ एग्ज़ाम में आपको ये चीज़ें याद नहीं आती हैं। तो याद रखिएगा फाइव करोड़ एवरी ईयर दिया जाता है, ठीक है। और इस प्रोग्राम में एमपी का काम क्या होता है, इसमें जो दोनों लोकसभा, राज्यसभा और इवन जो नॉमिनेटेड एमपीज होते हैं उनको भी इस प्रोग्राम में इंक्लूड किया जाता है और फाइव करोड़ रुपीस उनको हर साल अलोकेट किया जाता है ताकि आप अपनी जगह पर अपना जो आपका कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं उसको आप डेवलप करें, जो लोकल नीड्स हैं बेसिकली, जो लोकल सोशल इकोनॉमिकल जहाँ वहाँ पे जो भी प्रॉब्लम है, रोड नहीं है, पानी की समस्या है, तो आप उसको अपने इस अमाउंट से पूरा करेंगे। और इसके बारे में भी और कुछ बेसिक फैक्ट देखेंगे जो बहुत इंटरेस्टिंग है। देखिए ऐसे ही प्रोग्राम स्टेट में चलाए जा रहे हैं। स्टेट में एम एल एज़ हैं और एम एल एज़ को पैसे दिए जाते हैं और हर राज्य का अपना अलग अलग है। अभी देखें तो सबसे ज़्यादा जो पैसा दिया जाता है एम एल ए लेड प्रोग्राम में वो Delhi में दिया जाता है। दस करोड़ रुपए हर साल दिए जाते हैं एम एल ए को, ताकि वो अपनी जगह पर अपने इसमें कॉन्स्टिट्यूंसी में ठीक कर पाए, अपना काम अच्छा कर पाए। लेकिन वहीं अगर देखें पंजाब केरला में तो फाइव करोड़ रुपीज़ है। असम, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटका की बात करें तो दो करोड़ रुपए दिए जाते हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो अभी हाल ही में उन्होंने बढ़ा करके दो करोड़ से थ्री करोड़ किया है, लेकिन चूँकि कोरोना वायरस की क्राइसिस है तो अभी इस पैसे को सस्पेंड वहाँ पे कर दिया गया। How much will the suspension contribute to the centre's effort to manage the pandemic? देखिए अब ये यहाँ पे थोड़ा सा क्रिटिसिज्म है कि ऑब्वियसली अपोजिशन जो है इसको विरोध कर रही है कि सरकार ने यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो अभी इसको सस्पेंड किया वो कितना सही है और कितना सही नहीं है। इनका कहना है कि टोटल अमाउंट जो बचता है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास वो सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड करोड़ रुपीज़ का बचता है, राइट। इस एमपी लेड स्कीम को ख़त्म करते हैं अगर सस्पेंड कर देते हैं अभी के लिए तो, जो कि जो सरकार का स्कीम है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना उसका 4.5 परसेंट भी नहीं है, यानी कि 1.70 लाख करोड़ जो रिलीफ पैकेज दिया जाता है सरकार की तरफ से उसका 4.5 परसेंट भी सरकार बचा नहीं पाई इस स्कीम को सस्पेंड करके, तो इसलिए इसको सस्पेंड करना ठीक नहीं है। ये कुछ एमपीज़ का अपोजिशन का मानना है। अब ये स्कीम कैसे काम करता है, देखिए इसमें ये जानना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों के मन में ये सवाल होगा कि क्या ये पैसे एमपी को दिए जाते हैं, तो एमपी और एमएलएज तो अगर उनको इतने सारे पैसे दिए गए तो, तो वो आराम से इसको खर्च कर सकते हैं, ये तो उनका पैसा हुआ। तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, इसको बहुत डिटेल में जानने की ज़रूरत है। ये पैसे जो एमपी लेड स्कीम में या L M L A led scheme में दिए जाते हैं, डायरेक्ट उनको नहीं दिए जाते। ये जहाँ पे प्रोग्राम चल रहा होता है, जो लोकल अथॉरिटीज़ होती हैं, जो रिस्पेक्टिव अथॉरिटीज़ होती हैं, उनको पैसा डायरेक्ट ट्रांसफ़र किया जाता है। तो फिर एमपी के नाम से क्यों? वो इसलिए कि एमपी अपने क्षेत्र में उस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि ये जो पैसा एलोकेट किया गया, जो जिस स्कीम में लगाया गया है, वो कितना सटीक है, यानी इसका इम्प्लीमेंटेशन कैसा हो रहा है, इसकी जिम्मेदारी वहाँ के एमपी या एमएलए को दी जाती है। तो ये बहुत बेसिक फैक्ट ध्यान रखना है आपको। काम क्या होगा, स्कूल्स बनाना, रोड बनाना, बिल्डिंग्स बनाने, और जो वहाँ पर पानी की समस्या अभी मैंने आपको बताया। जैसे Delhi की अगर बात करें तो Delhi का अपना अलग प्रॉब्लम है। यहाँ पे स्कूलों में जैसे अभी सीसीटीवी कैमरास को इंस्टॉल करवाया गया, फिर फॉगिंग मशीन्स मंगवाए जा रहे हैं। तो ये अलग-अलग जो स्कीम्स हैं वो हर स्टेट टू स्टेट वेरी भी करते हैं और जहाँ पर जैसी ज़रूरत है उसके हिसाब से पैसे दिए जाते हैं या प्रोजेक्ट्स चलाए जाते हैं। तो एक जैसा प्रोजेक्ट इसमें नहीं होता है, अलग-अलग तरीके का प्रोजेक्ट अलग-अलग जगह के हिसाब से होता है, ठीक है। तो ये स्कीम कैसे काम कर रहा है समझ में आ गया। एक फैक्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है वो पहला वाला है कि इसमें डायरेक्टली किसके अकाउंट में पैसा या फिर कहाँ पर ट्रांसफ़र होता है पैसा, जो रिस्पेक्टिव लोकल अथॉरिटीज़ होती हैं उनके अकाउंट में होता है, ना कि एमपी या एमएलए के अकाउंट में। Now the next feature is, भाई शुरुआत कहाँ से होती है। तो कुछ लोगों को तो लगा लग रहा होगा, जो लोग फ्रेशर्स हैं शायद, कि अभी जब से मोदी जी आए हैं तब से एमपी लेड स्कीम्स शुरू हुआ, तो बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। 1993 में ही इसकी शुरुआत हुई थी, जब द देन प्राइम मिनिस्टर थे पीवी नरसिम्हा राव, और उनके समय में ये एमपी लेड स्कीम शुरू किया गया। अब इस अब भाई जब ये स्कीम शुरू हुआ तो लोगों ने कौन-कौन सी अटकलें लगाई कि आखिर ये स्कीम क्यों लाया गया। तो इसमें बहुत सारी बातें कही गई। एक तो जब आप पीवी नरसिम्हा राव के समय की बात करते हैं, उस समय की जो सरकार थी उनको माइनॉरिटी गवर्नमेंट भी कहा जाता है। बहुत कम समय के लिए ये बने थे प्रधानमंत्री और उस समय इनके पास बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी नहीं थी, तो माइनॉरिटी गवर्नमेंट कहा जाता है। और इसमें बहुत सारी अटकलें लगाई गई थी, जैसे कि उसी समय में जो इलेक्शन कमिश्नर थे टी एन सेशन साहब, उनके उनको मल्टी मेंबर बॉडी बनाया गया था। मतलब इलेक्शन कमीशन पहले एक व्यक्ति का हुआ करता था, बाद में इसको थ्री मेंबर कमेटी बनाया गया।
उसके बाद एक और बदलाव हुआ था, वो बदलाव था कि पहली बार पहली बार हाई कोर्ट के जज का इम्पीचमेंट प्रोसेस शुरू हुआ था। हालांकि अभी तक कोई भी ऐसे जज इम्पीच हुए नहीं हैं, लेकिन पहली बार लोकसभा में एक इम्पीचमेंट प्रोसेस शुरू हुआ था, वो था जज जस्टिस वी रामास्वामी के खिलाफ। तो यहाँ पर कुछ अटकलें लगाई गई कि जो माइनॉरिटी गवर्नमेंट है या जो उस समय की सरकार है, उन्होंने एमपीज़ को अपीज़ करने के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया था। ठीक है, तो ये एक अटकल है। इसके बाद दूसरा और क्या इसके कॉन्सेप्ट्स हैं उसको भी अभी हम देखेंगे। How long are these schemes suppose to continue? देखिए 27 ईयर्स से ये अभी तक कंटिन्यू हुआ है, चला आ रहा है, कहीं कोई इंटरप्शन नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट में। लेकिन अगर हम राज्य की बात करते हैं तो वहाँ पर अलग अलग चीज़ें रही हैं। जैसे 2018 में cabinet committee on economic affairs ने अप्रूव कर दिया था स्कीम को इकतीस मार्च 2020 तक के लिए, कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन जब तक रहता है तब तक के लिए जो एम पी लेड प्रोग्राम है वो चलता रहेगा। लेकिन स्टेट में बिहार की बात करें तो वहाँ पर डिसकंटिन्यू कर दिया गया था इसको 2010 में, बाद में हालांकि फिर शुरू किया गया। तो हर जगह पर अलग अलग तरीके से है, लेकिन हाँ सेंटर की बात करें तो सेंट्रल स्कीम जो है एम पी लेड का वो सत्ताईस साल से चला आ रहा है। What has been impact of M P led scheme, क्या इम्पैक्ट है? तो जाहिर तौर पर बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट है, कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी है जो हम आगे देखेंगे, लेकिन पहले हम पॉजिटिव इम्पैक्ट की बात करते हैं। गवर्नमेंट ने ऑब्जर्व किया कि इस स्कीम को शुरू करने के बाद जो लोकल प्रॉब्लम्स हैं वो काफ़ी हद तक टैकल की गई हैं, जैसे कि drinking water, education, public health, sanitation से जुड़ी हुई जो भी समस्याएं थी उसको काउंटर किया गया। 2018 की बात कर रहे हैं हम। फिर 2017 में भी ऐसे देखे गए कि 19 लाख प्रोजेक्ट्स टोटल इसमें पूरे चलाए गए एम पी लेड के through. And third party evaluator appointed by the government reported that the creation of good quality assets, एक अपॉइंट अपॉइंटमेंट किया गया जिसमें पता लगाया गया कि कितना ज़्यादा ये स्कीम काम करता है, तो उसके पॉजिटिव इम्पैक्ट के बारे में पता चला कि गुड क्वालिटी एसेट्स तैयार हो रहे हैं और काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट क्रिएट हो रहा है इस स्कीम की वजह से, अर्बन सेमी अर्बन एरिया में खास करके, इवन रूरल एरियाज़ में भी। लेकिन कुछ क्रिटिसिज्म भी है, और सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म क्या है जो आप सोच सकते हैं वो है करप्शन का। इसमें कुछ लोगों का ये मानना है, कुछ एमपीज़ इसको क्रिटिसाइज़ करते हैं और इसको कहा जाता है कि ये एमपीज़ के ऊपर वर्कलोड है। देखिए एमपी का काम क्या होता है? एमपी का काम होता है निगरानी करना अपने क्षेत्र में कैसा काम हो रहा है। गवर्नमेंट का काम होता है डेवलपमेंट करवाना। अब जो डेवलपमेंट हो रहा है वो ठीक तरीके से हो रहा है कि नहीं, मान लीजिए स्वच्छ भारत स्कीम है, कोई और स्कीम शुरू किया गया तो वहाँ पर, या इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन का स्कीम शुरू किया गया, तो उसमें देखते हैं एमपी का काम है उसको देख रेख करना कि ये स्कीम जो चलाया गया है वो इम्प्लीमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
अब यहाँ पर एमपी के ऊपर वर्कलोड बढ़ा दिया गया। एमपी को क्या काम दिया गया है कि अब आप अपने अकॉर्डिंगली प्रोजेक्ट को एलोकेट करो और आपके वहाँ पे जो समस्या है आप उसको सॉल्व करवाओ, ठीक है। तो इनका कहना है, कुछ लोगों का ये मानना है कि एमपीज़ के ऊपर वर्कलोड बढ़ गया और इससे जो प्रॉपर अटेंशन होता है लेजिस्लेटिव वर्क में वो नहीं कर पाते हैं और इसलिए काफ़ी नुकसान होता है इससे। दूसरा, कुछ ऐसी कमिटीज़ में जैसे कि national commission to review the working of constitution 2000 में बनाया गया था, 2007 में भी एक जो सेकेंड एआरसी रिपोर्ट थी उसमें भी कहा गया कि स्कीम का डिसकंटिन्यूएशन होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मेंस के लिए याद रखिएगा कि सेकेंड एआरसी रिपोर्ट में भी इसको मना किया गया कि डिसकंटिन्यू किया कर दिया जाना चाहिए इस स्कीम को। फिर ऐसे कई और जगह पर ये देखा गया कि करप्शन बहुत ज़्यादा होता है, खास करके एलोकेशन ऑफ द वर्क में। आपको बताया था कि एमपी और एमएलए के अंतर्गत काम क्या होता है, निगरानी का और वर्क एलोकेशन का। तो कई जगह पर करप्शन भी देखा गया कि एलोकेशन ऑफ वर्क जो होता है वो सही तरीके से नहीं हो रहा है। कैग के द्वारा भी कई बार हाईलाइट किया गया कि इम्प्लीमेंटेशन में काफ़ी ज़्यादा गैप है। तो ये इसके कुछ निगेटिव पॉइंट्स हैं, पॉजिटिव आपको बता दिया, निगेटिव पॉइंट्स हैं एमपी लेड के बारे में। जो भी बेसिक डिटेल है आपको पता चल गई, आई होप पूरा क्लियर हो गया। अगर आपको बहुत अच्छा लगा ये वाला डिस्कशन तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आइए अगले आर्टिकल पर चलते हैं। रामनाथ गोयनका जी का आर्टिकल है ये, ऑयल फॉल डाउन। काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, बहुत ही कम शब्दों में इसको समझने की कोशिश करते हैं। ऑयल का प्राइस कम हुआ है और बहुत ज़्यादा कम हुआ है, जैसा कि प्रीवियस डाटा में भी हमने देखा था, और ये बहुत समय के बाद हो रहा है, इवन थर्टी इयर्स के बाद हो रहा है जब इतना ज़्यादा तेल का दाम नीचे गिर गया हो। तो क्या इसका इम्पैक्ट सिर्फ और सिर्फ ऑयल इंडस्ट्रीज़ पर हो रहा है? बिल्कुल भी नहीं, इसका इम्पैक्ट फार्मर पर भी हो रहा है और बहुत ज़्यादा हो सकता है। वो कैसे? तो कुछ एक हम लोग पॉइंट देखते हैं, जैसे कि रॉ शुगर का जो फ्यूचर है, अभी हमने कल परसों में डिस्कस किया था ब्राज़ील को लेकर के, राइट। जो रॉ शुगर का फ्यूचर है वहाँ पर दिक्कत आई है क्योंकि शुगर का दाम बहुत ज़्यादा कम हो गया है और न्यूयॉर्क में इस चीज़ को देखा गया कि 2008 के बाद पहली बार 9.73 सेंट पर पाउंड पर गया है शुगर का प्राइस। दूसरा है कॉर्न, जो कॉर्न का कॉन्ट्रैक्ट है शिकागो में, वहाँ पर दिक्कत है। फिर क्रूड पाम ऑयल प्राइसेस जो है मलेशिया में, वो काफ़ी नीचे चला गया है। तो हमने क्या देखा, शुगर, कॉर्न और पाम ऑयल, ये इन तीनों पर इसका काफ़ी ज़्यादा असर हुआ है। तो कैसे? देखिए, ये जो शुगर केन है या फिर कॉर्न है, पाम ऑयल है इवन, इनका इस्तेमाल इथेनॉल ब्लेंडिंग में किया जाता है, ठीक है। खास करके शुगर केन और कॉर्न को एज अ फूड सोर्स इस्तेमाल करते हैं इथेनॉल ब्लेंडिंग में। आपको याद होगा इथेनॉल ब्लेंडिंग कई तरीके से हो सकता है, उसमें एक सोर्स आपका शुगर केन और कॉर्न भी है और इसको पेट्रोल में मिलाया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने देखा था रिसेंटली कि ब्राज़ील में क्या हुआ, चूँकि तेल का दाम कम हो जाएगा तो लोग फिर वहाँ पर जो इथेनॉल ब्लेंडिंग है उसको कम कर देंगे और प्रोडक्शन ऑफ शुगर काफ़ी बढ़ गया है, तो इससे शुगर प्रोडक्शन में जैसे बढ़ा बढ़ेगा तो ज़्यादा प्रोडक्शन होने की वजह से दाम नीचे चला जाएगा।
ठीक है। और फिर पाम ऑयल जो है it is used to manufacture biodiesel, तो अब वो बायोडीजल नहीं बनाएंगे बिकॉज ऑलरेडी क्रूड ऑयल का दाम काफ़ी नीचे चला गया है। तो ये आप, ये पूरा एक सिनारियो है जिस पर कि फार्मर के ऊपर इनका काफ़ी इम्पैक्ट आप देख सकते हैं। आगे और क्या कहा गया है, जैसे फूड क्रॉप है तो food crop for fuel made economic sense so long as oil price were responsibly high. अब ऑयल प्राइसेस अभी तक क्या था, हाई ही होता था, इस वजह से लोग इसका ऑल्टरनेटिव ढूंढते थे कि कैसे एथेनॉल ब्लेंडिंग वगैरह करके हम इसकी जो कमी है क्रूड ऑयल की उसको पूरा कर सकें। लेकिन अगर ऑयल का प्राइस कोलैप्स होता है, नीचे जाता है, तो इसका धीरे धीरे इम्पैक्ट सारे सेक्टर पर आपको देखने के लिए मिलेगा और सबसे ज़्यादा जो है वो इन शुगर कॉर्न वगैरह पे मिलेगा। लेकिन इन पर जाने से पहले आपके कुछ और इंडस्ट्रीज हैं जो जिन पर इनका काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है, वो है लो प्राइसेस हो चुका है किसका, कॉटन का, नेचुरल रबर का, इन सब का भी जो प्राइस है वो काफ़ी नीचे चला गया है because of the synthetic substitute become much cheaper. तो सिंथेटिक सब्सटीट्यूट जो है वो काफ़ी चीपर हो गए हैं और इस वजह से इनके भी दाम काफ़ी ज़्यादा नीचे चले गए हैं। अब ओवरऑल जो ऑयल प्रोड्यूसर्स हैं उनका नुकसान तो हो ही रहा है, लेकिन साथ में फार्मर्स भी इससे काफ़ी ज़्यादा सफ़र करेंगे, ये एक पूरा क्रक्स निकल के आता है। और अगर शुगर के इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो बहुत नुकसान है वहाँ पर। हमने देखा था कि महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में ऑलरेडी जो शुगर केन प्रोड्यूसर्स हैं, जो फार्मर्स हैं, उनका काफ़ी नुकसान हुआ है। जो मिल है, जो शुगर प्रोड्यूसिंग मिल्स हैं, उनका काफ़ी नुकसान हुआ है, वो पैसे नहीं दे पा रहे हैं। तो ओवरऑल जो डिमांड और सप्लाई का पूरा चेन है वो गड़बड़ हो गया है। अगला आर्टिकल डिस्कस करेंगे, व्हाट इज़ ह्यूमैनिटेरियन इमरजेंसी पर बेस्ड है ये पूरा आर्टिकल। और आखिर क्या होता है ह्यूमैनिटेरियन इमरजेंसी। देखिए, ह्यूमैनिटेरियन इमरजेंसी एक ऐसी सिचुएशन है जब ह्यूमन काइंड एक खतरे में पड़ जाए। और किस तरीके का खतरा, जब किसी व्यक्ति को या ज़्यादा व्यक्ति को हेल्थ, सेफ्टी, सिक्योरिटी, इन सभी चीज़ों का थ्रेट हो जाए, एक पूरी की पूरी community, large group of people इस खतरे में आ जाएं, तो उसको ह्यूमैनिटेरियन इमरजेंसी कहा जा सकता है। एक हजार्डस सिचुएशन आप कह सकते हैं कि क्रिएट हो गया है। अब वल्नरेबिलिटी भी समझ लेते हैं। वल्नरेबिलिटी आपको ओवरऑल क्लियर है कि क्या होता है। जब ह्यूमैनिटेरियन इमरजेंसी अराइज होगा तो जाहिर तौर पर वल्नरेबल पॉपुलेशन जो है वो वल्नरेबल हो जाएंगे, उनको हर चीज़ की क्राइसिस आने शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ पर हम अगर इकोनॉमिक टर्म में देखें, हेल्थ के टर्म में देखें, तो हर टर्म में जो लोग हैं, जो पीपल हैं, वो वल्नरेबल होते जा रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो वल्नरेबल है वो कौन अभी हैं, माइग्रेंट पीपल हैं, वुमेन्स हैं, इवन जो लोग एज अ वॉरियर्स काम कर रहे हैं वो भी हैं, प्रेग्नेंट वुमन हैं, चिल्ड्रन हैं, ये सारे लोग और ज़्यादा वल्नरेबल अभी होते जा रहे हैं, जो कि पहले से वल्नरेबिलिटी की डेफिनेशंस में इंक्लूडेड हैं।
देखते हैं आर्टिकल में क्या कहा गया है। आर्टिकल में उन्हीं प्रॉब्लम्स को फिर से डिस्कस किया गया है अलग तरीके से, तो अच्छे इसको समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर बात हो रही है कि सबसे पहले सरकार को एक कदम उठाना चाहिए, वो है फूड और कैश डिलीवरी का यूनिवर्सल ट्रांसफ़र किया जाना चाहिए। ये एक अर्जेंट नीड है। जो माइग्रेंट वर्कर हैं, लोकल वर्कर हैं, पीजेंट्स हैं, rag picker, vendors, fisher people, इनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है क्योंकि इनकी जो इकोनॉमी है वो बहुत स्टेक पर है। इनको अभी कोई भी काम नहीं है इनके पास और इनके पास लाइवलीहुड की सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ गई है। तो इसीलिए इनको सीधा फूड और कैश ट्रांसफ़र के बारे में सरकार को जल्द से जल्द सोचने की ज़रूरत है। What needs to be done, क्या किया जा सकता है और क्या करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। तो सबसे पहला क्या अभी हमने डिस्कस किया, कैश फूड का ट्रांसफ़र। उसमें फूड एक्सेस जो है वो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो आपको सोचना है कि आप फूड ट्रांसफ़र कैसे करेंगे और कितने दिन के लिए। इन्होंने ये भी बताया है कि छः महीने के लिए आप फूड ट्रांसफ़र कीजिए और कैश ट्रांसफ़र कम से कम तीन महीने के लिए होना चाहिए। Why transfer must be universal, इनका कहना है कि ट्रांसफ़र यूनिवर्सल करना होगा आपको, मतलब जिसमें मोस्ट ऑफ द पीपल आ जाएं, क्योंकि इस समय में जब इतनी बड़ी क्राइसिस है तो आपको एक्सक्लूजनरी क्राइटेरिया को यूज़ करने की आवश्यकता नहीं है। क्योंकि आप नॉर्मली कैसे यूज़ करेंगे जब आपको किसी को हेल्प करना है, सरकार अभी हेल्प कर रही है तो राशन कार्ड देख रही है या लोगों का जनधन अकाउंट देख रही है, इस तरीके से चीज़ों को सोशो कास्ट इकोनॉमिक सेंसस में कौन-कौन से लोग हैं जो इस तरीके से वल्नरेबल हैं उनको टारगेट कर रही है। तो इनका कहना है कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपके उस किसी क्राइटेरिया में फुलफिल नहीं होंगे, लेकिन उनको ज़रूरत है इस समय में। तो इसी किसी ऐसे किसी भी तरीके के क्राइटेरिया का इस्तेमाल करने की आवश्यकता नहीं है और ट्रांसफ़र जो होना चाहिए वो यूनिवर्सल होना चाहिए। व्हाट विल दिस कॉस्ट, कितना कॉस्ट आ सकता है, क्या हो सकता है, पूरा इन्होंने एस्टिमेशन बना करके दिया है गवर्नमेंट को इस आर्टिकल के माध्यम से कि अगर आप 10 किलो ग्रेन लोगों को प्रोवाइड करते हैं तो कितना खर्चा आएगा। सिक्स मंथ्स का अगर ट्रांसफ़र किया जाता है तो 62.4 मिलियन टन ग्रेन आपको देना होगा। अब एफसीआई के पास पैसे कितने, सॉरी टोटल कितना ग्रेन अमाउंट है, तो फूड ग्रेन टोटल स्टॉक में 77 मिलियन है और आप उसमें 62.4 मिलियन इन लोगों को ट्रांसफ़र कर दीजिए जिनको ज़रूरत है, जो नीडी पीपल हैं। उसके बाद 40 million ton from the current rabi harvest वहाँ से भी आने वाला है। जैसे अभी हमने कई आर्टिकल में डिस्कस किया है कि रबी हार्वेस्टिंग होने के बाद सरकार के पास यहाँ से भी फूड ग्रेन्स आने वाले हैं, तो इसलिए एनफ अमाउंट है, एनफ फूड ग्रेन्स अवेलेबल हैं एफसीआई के पास, जिसको कि रिलीज़ कर देना चाहिए। और अगर हम छः महीने के लिए 1.3 बिलियन पॉपुलेशन को मदद पहुंचाते हैं तो 62.4 मिलियन टन आपको ग्रेन देना पड़ेगा।
जो कि आपके सरप्लस अमाउंट से कम ही है। How it benefits the FCI, इनका ये कहना है कि जब आप ऐसा करेंगे तो इससे फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को भी फ़ायदा होगा। आखिर ये कैसे होगा? ऐसे होगा कि जब फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया इन, अ, ग्रेन्स को जमा करती है तो उनको स्टोरेज का कॉस्ट देना पड़ता है और ये कॉस्ट उनको देना पड़ता है करीब 5.60 पर किलोग्राम पर ईयर और रुपीज़ 2.80 फॉर 6 मंथ्स, इस तरीके से उनको देना पड़ता है। तो अब अगर आपने यहाँ से 62.4 मिलियन टन रिलीज़ कर दिया तो यहाँ एफसीआई यानी food corporation of India total 17,472 crore rupees save कर सकती है। लेकिन उन्होंने बहुत अच्छे से पॉजिटिविटी दिखाने की कोशिश की है कि अगर यहाँ पर फूड को ट्रांसफ़र करते हैं, फूड ग्रेन को ट्रांसफ़र करते हैं तो किस तरीके से सरकार का भी फ़ायदा है और लोगों को जिनको इसकी ज़रूरत है उनको भी पूरा पूरा फ़ायदा मिलेगा। What else to be provided, इसके अलावा और क्या होना चाहिए? तो जो भी नेसेसरी चीज़ें हैं, cereals, pulses, cooking oil, salt, E T C, ये सारी चीज़ें जो ज़रूरी हैं लोगों के लिए वो प्रोवाइड किया जाना चाहिए फूड ग्रेन्स के साथ साथ में। और, अ, टोटल कॉस्ट कितना आएगा उसके बारे में उन्होंने बताया कि टोटल जो कॉस्ट आपको इन सब के बाद पड़ेगा वो है 2.9% ऑफ द जीडीपी। यानी कि जब आप टोटल ये फूड ग्रेन वगैरह ट्रांसफ़र करते हैं, एक्स्ट्रा एडिशनल हेल्प करते हैं, और इन्होंने कैश ट्रांसफ़र की भी बात इसमें कर ली है कि 7,000 रुपये पर मंथ अगर 3 महीने के हिसाब से आप देते हैं इतने लोगों को, अ, तो आपको टोटल जो अमाउंट पड़ रहा है वो 2.9% होगा आपकी जीडीपी का। तो ये भी बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं है, ये आप इतना खर्चा कर सकते हैं, सरकार को बताने की कोशिश कर रहे हैं। How to fund these expenditure by the centre, ये सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर ये खर्चा, ये एक्सपेंडिचर कहाँ से होगा, कैसे करेगी सरकार, इसका इन्होंने क्या सोल्यूशन बताया है। तो जैसा आपको पता है अभी रेवेन्यू सरकार के पास भी नहीं है बहुत ज़्यादा, ऑलरेडी क्राइसिस में है गवर्नमेंट, तो ऐसे में बोरोविंग एक ऑप्शन बचता है डायरेक्टली फ्रॉम आरबीआई, जिससे कि सरकार इस खर्चे को पूरा कर सकती है। The question then arises how universal delivery for these food and cash transfer is to be ensured. कैसे इंश्योर किया जाए, यूनिवर्सल डिलीवरी हो, ये कैसे होगा, इसके बारे में भी इन्होंने बताया है कि जो एग्जिस्टिंग लिस्ट है, हो सकता है उसमें बहुत सारे लोग ना आए, बहुत सारे ऐसे बेनिफिशरीज हैं जो आपके पास जो लिस्ट अवेलेबल है उसमें वो आते ही ना हो, तो ऐसे में आपको एक अलग तरीका ढूँढने की ज़रूरत है। इन्होंने अर्बन एरिया और रूरल एरियाज़ के लिए अलग-अलग तरीका इन्होंने बताया है कि आप अर्बन एरिया में क्या करेंगे, रूरल एरिया में क्या, क्या करेंगे। फूड इमरजेंसी में आपको अगर फूड डिलीवर करना है तो इसमें डोर स्टेप पर जा जा करके आप फूड प्रोवाइड करेंगे और वहाँ पर आप इन डिलेबल इंक का इस्तेमाल करेंगे। जिस तरीके से इलेक्शन के समय में इस इंक का इस्तेमाल होता है वैसे ही उस इंक का इस्तेमाल आप करेंगे फूड डिलीवरी करने के लिए। हाँ, कैश ट्रांसफ़र जो है ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, यानी फूड ट्रांसफ़र तो किया जा सकता है लेकिन कैश ट्रांसफ़र में रूरल इंडिया में फिर भी पॉसिबल है, क्योंकि वहाँ पर मनरेगा के जॉब कार्ड्स को देखा जा सकता है, पेंशन्स को कवर कर किया जा सकता है। लेकिन अर्बन इंडिया में चूँकि अर्बन पुअर जो हैं वो माइग्रेंट्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट लेबरर्स हैं, डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, उनके पास ना तो ऐसा कोई अकाउंट है और वो सरकार के पास नहीं है, वो कोई इसी कैटेगरी में नहीं आते, उनके पास राशन कार्ड नहीं है। तो अर्बन पुअर को हेल्प करना थोड़ा यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड है। और इसके लिए क्या होना चाहिए, तो इसके लिए भी उन्होंने बताया है that urban poor build the service the city surviving without rights. उन्होंने थोड़ा उनके बारे में बताया कि जो अर्बन पुअर होते हैं, अर्बन एरिया में जो पुअर पीपल रहते हैं, वो सर्व सर्विस प्रोवाइड करते हैं सिटी को। जो डोमेस्टिक वर्कर्स हैं आखिर वो सर्विस तो प्रोवाइड कर रहे हैं, जो डेली वेजेस पे काम करते हैं वो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, स्ट्रीट वेंडर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, लेकिन वो बिना किसी राइट्स के रहते हैं और ना ही कोई स्टेट इसमें इंटरेस्टेड होता है कि उनकी, उनके लिए राइट्स के लिए बात किया जा सके, बिकॉज उनको हमेशा से एक माइग्रेंट की तरह समझा जाता है। अब यहाँ पर इनका कहना है कि यूनिवर्सल कैश ट्रांसफ़र होना चाहिए एडल्ट्स को, जो एडल्ट्स पीपल हैं उनको यूनिवर्सल आप ट्रांसफ़र प्रोवाइड कीजिए और इसमें ओडिशा सिस्टम का इस्तेमाल हो सकता है। इनके पास बैंक अकाउंट है, उनको आप बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो ओडिशा में सिस्टम यूज़ किया जाता है, कैश दिया जाता है लोगों को, उसी मॉडल को आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, वो फ़ायदेमंद हो सकता है। कुछ जगह पर आपको जो एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम्स है उसको चलाने की ज़रूरत है, रूरल एम्प्लॉयमेंट स्कीम और अर्बन एम्प्लॉयमेंट स्कीम, दोनों चीज़ों को चलाने की ज़रूरत है ताकि जो इनकम ट्रांसफ़र है वो हो पाए आसानी से। ठीक है, तो ये बहुत सारे उन्होंने पॉसिबल सॉल्यूशंस बताए हैं सरकार को जो किया जा सकता है। और इस समय में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के पार्टिसिपेशन की। ये सारी चीज़ें आसानी से हो सकती हैं अगर हर किसी का साथ हो, सभी लोग ऑनेस्टी और अकाउंटेबिलिटी के साथ काम करें। और ये इन्होंने सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग बात यहाँ पर कर दी है, क्योंकि सारी चीज़ें सच में पॉसिबल हैं, लेकिन अगर हम ये एक्सपेक्ट करें कि ऑनेस्टी और अकाउंटेबिलिटी से सारे लोग काम करेंगे, ये यहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। बट अगर कम्युनिटी पार्टिसिपेशन होता है, अकाउंटेबिलिटी के साथ लोग काम करते हैं, तो इस पूरी जो इनकी बातें हैं उसको सही साबित किया जा सकता है। और इस समय इसकी ज़रूरत है कि जो एक बोल्ड स्टेप लिया जाए, एक प्रॉब्लम को इतना, इतनी बड़ी जो क्राइसिस है उसको सॉल्व किया जाए, स्टेट गवर्नमेंट का साथ कोऑपरेशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. कैसा लगा डिस्कशन ज़रूर बताया कीजिए, कमेंट कीजिए आप लोग, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। Thank you, thanks lot.